गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सब लोगों के लिए एक बहुत अच्छी Work From Home की जॉब अपॉर्चुनिटी लेके आऊँ, जहाँ पे आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ही ज्यादा हैं, क्योंकि गाइस यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसी है ना वो 200 है। और सबसे बढ़िया बात गाइस, यहाँ पे कंपनी पार्ट टाइम का ऑप्शन दे रही है, मतलब आपको डेली सिर्फ यहाँ पे 4 घंटे काम करना है, वो भी डे टाइम में, और यहाँ पे इसके बदले कंपनी पे आउट काफी बढ़िया दे रही है। सबसे अच्छी बात गाइस, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, आप एक फ्रेशर हैं, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन 12th पास भी है, आप यहाँ पे एलिजिबल हैं। और इनकी टीम जो रिक्रूटमेंट टीम है बहुत एक्टिवली रिस्पॉन्ड कर रही है। एंड ये Work From Home है गाइस, अपने घर से आपको काम करना है और आपका रोल भी बहुत अच्छा है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को गाइस मैं कंपनी की डिटेल, रोल, एलिजिबिलिटी, अप्लाई कैसे करना है, रिवॉर्ड कैसे आएगा, हर चीज मैं आप लोगों को बताऊंगा स्क्रीन शेयर करके, पूरा आप लोग ध्यान से समझेगा। और गाइस पहली बार अगर आप इस चैनल पे हैं तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, because ऐसे जॉब अपडेट के वीडियोस आप लोगों के लिए मैं इस चैनल पे लेके आता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज आप लोग जो मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो जो कंपनी यहाँ पे हायर करी दोस्तों, कंपनी का नेम है स्टारटेक। और अगर आप गाइज आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, जॉब अभी सिर्फ एक दिन पहले पोस्ट हुई है। आपका जो रोल है गाइज वो है customer support executive work from home का रोल है। और यहाँ पे ऊपर जो एक ओपनिंग दिखे, इसको देख के टेंशन मत लेना, क्योंकि अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट्स 200 है गाइज यहाँ पे। तो ये चीज थोड़ा आपको पहले बताना चाहता हूँ। अब पहले आप काम समझ लो गाइज। देखो कंपनी ने यहाँ पे क्लियरली लिखा है it's a part time job. Qualification की बात करें पीयूसी या ग्रेजुएट, मतलब कि <clears throat> अगर गाइज आप लोग मिनिमम 12वीं पास भी हैं, आप यहाँ पे एलिजिबल, आप अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस फ्रेशर दोनों चल जाएंगे। आपको हिंदी भी आनी चाहिए, आपको इंग्लिश भी आनी चाहिए, दोनों लैंग्वेजेस का आना जरूरी है, क्योंकि जब आपका इंटरव्यू होगा वहां पे भी ये चीज चेक की जाएगी। उसके बाद गाइस ये 6 डे वर्किंग जॉब है, हफ्ते में आपको 6 दिन काम करना है। शिफ्ट रोटेशनल रहेगी एंड इसमें जो टाइमिंग्स हैं वो है सुबह 11 बजे से लेके रात के 8 बजे तक के बीच में कोई भी 4 घंटे आपको लॉगिन रखना है। एक रोटेशनल ऑफ है, Work From Home है, सीटीसी अप टू 13,000 पर मंथ, इन हैंड वही कुछ आप लगा लो 8 10 12 के आसपास आपको रहेगा। नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट्स इसमें 200 है, ग्रेजुएशन नहीं चाहिए, पार्ट टाइम है, कस्टमर सपोर्ट का डोमेन है। काम आपको पता चल ही गया होगा, आपको यहाँ पे कस्टमर्स की क्वेरीज को क्लियर करना है। इसमें लिखा भी है डोमेस्टिक है, वॉइस प्रोसेस है और थोड़ा सा सीएससी रिमोट, आउटबाउंड कॉलिंग भी है, टेली कॉलिंग भी है इसके अंदर। मतलब हो सकता है हमें भी इसके अंदर कॉलिंग करना हो, क्योंकि आउटबाउंड कॉलिंग में यही होता है कि हमें, हमें कॉल करना होता है अपने एंड से, तो वो चीज़ इसके अंदर रहेगी। अब थोड़ा सा आ, ये तो चलो इसकी बेसिक डिटेल है। अब बारी कि इसमें जब आप अप्लाई करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस होता क्या है। और हाँ गाइस, इस जॉब के लिए सिस्टम होना चाहिए भाई, आपके पास काम करने के लिए सिस्टम होना चाहिए। यूजुअली ये जो प्रोसेस आते हैं यहाँ पे I three I five processor चाहिए होता है, एट जी बी रैम चाहिए होती है, विंडो 10 चाहिए होती है और इंटरनेट कनेक्शन चाहिए होता है, तो आप एलिजिबल हो जाते हैं। अब बारी है, अब देखो हमने सिंपली गाइस यहाँ पे जब अप्लाई now पे टैप करेंगे तो ये हमसे कुछ बेसिक से क्वेश्चन पूछ रहा है। जैसे सबसे पहले आपके पास कस्टमर केयर का कितना एक्सपीरियंस है, मान लीजिए मैंने 0 पे टैप कर दिया।
उसके बाद हमसे हमारा रिज्यूम अपलोड करने को बोल रहे हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, एक तो रिज्यूम अपलोड करो, एक I do it later. Guys आपको कस्टमर केयर के अकॉर्डिंग एक रिज्यूम बनाना है, अगर बना हुआ है तो वही, फिर आप इसको upload I do it later पे क्लिक कर दो, वो पहले वाला ही हो जाएगा। अगर आपके पास अलग से रिज्यूम बना है तो यहाँ पे अपलोड करो। तो मैंने I do it later पे क्लिक किया और ये यहाँ पे एप्लीकेशन हमारा डन हो गया जी। तो बहुत आसान सा प्रोसेस है। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं यहाँ पे इंटरव्यू प्रोसेस और आगे क्या होने वाला है। देखो यार, जब आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं गाइस, तो इनका सीवी पहले आपके पास जाएगा। सबसे पहले नंबर पे सीवी स्क्रीन होगा, भाई आप एक्चुअली में एलिजिबल भी हैं कि नहीं। उसके बाद आपको सबसे पहले टेलीफोनिक कॉल आता है इनकी टीम की तरफ से। वो टेलीफोनिक कॉल में गाइस दो चीज़ें वो देखेंगे इनके जो रिक्रूटर है। पहला, आपकी कम्युनिकेशन स्किल को चेक किया जाएगा, मतलब आपसे कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे जहां पे आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन चेक होगी और कहीं पे आपसे हिंदी में भी बुलवा के देखा जाएगा। तो वो आपको रैंडम टॉपिक दे सकते हैं कि यस्टरडे रूटीन के बारे में बताओ, लास्ट ट्रिप के बारे में बताओ, कोई भी रैंडम टॉपिक दे दे उसके ऊपर बोलना। तो वहाँ से वो कम्युनिकेशन चेक करेंगे और आपको बताएंगे भाई इतनी सैलरी है, इतना पैकेज है, ये सब कुछ है। अगर आप सब चीज़ों पे हाँ करेंगे फिर इनके आगे राउंड होते हैं। ज़्यादातर केस में एक बेसिक सा टेस्ट होता होता है शायद, अब स्टारटेक में इस, इस रोल पे पता नहीं वो है कि नहीं पार्ट टाइम में, बट ज़्यादातर हम जैसे बाकी कंपनीज में देखते हैं टेक महिंद्रा, टेली परफॉर्मेंस, तो वहाँ पे जो कस्टमर केयर के प्रोसेस आते हैं वहाँ पे टेस्ट होता है। तो बट ये कि ऑप्स राउंड तो होगा होगा एक वर्चुअल वीडियो बेस्ड राउंड जो होता है, तो उसमें काफ़ी सारे सवाल आपसे पूछे जाएंगे वही इसी कस्टमर सपोर्ट के डोमेन से रिलेटेड, और अगर आप वो क्वालिफाई कर लेते हैं तो फिर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। कंपनी को इमीडिएट ज्वाइनर्स चाहिए जो इमीडिएट ज्वाइन कर पाए, मतलब आज सिलेक्शन होता है अगर परसों ज्वाइन करना हो तो कर पाए वैसे ही। तो बस गाइस यही थी वो जॉब अपडेट, I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। बाकी इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैंने एक स्पेशल वीडियो का लिंक भी दिया जहां पे हमने बताया कि जो कंपनीज होती हैं यहाँ पे सीवी कैसे शॉर्टलिस्ट होते हैं, इंटरव्यूज के कितने राउंड होते हैं, कैसे क्रैक किया जाता है। आप अप्लाई करने के बाद वो वीडियो देख लेंगे, आपकी और अच्छे से तैयारी हो जाएगी। सो गाइस ये थी आज की जॉब अपडेट, I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। बाकी कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ओपन है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, ऐसी न्यू न्यू वीडियोस के लिए इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। सो मिलेंगे फिर दोबारा से जल्दी कैसे और वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को बेस्ट विशेस, गुड लक, जय हिंद।